Orthodox muslim का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है रूढ़िवादी, और रूढ़िवादी का मतलब होता है कि जो पुरानी परंपराएं चली हुई आ रही होती हैं उन्हीं को फॉलो करता है और मॉडर्न नहीं होता या मॉडर्न टेक्निक्स के इस्तेमाल नहीं करता, ये पुरानी चीज़ों को छोड़कर नई चीज़ों की तरफ नहीं बढ़ता, उसको ऑर्थोडॉक्स कहते हैं। यानी कि जो अपने जो पुराने रीति रिवाज हैं, जो परंपराएं हैं, वो सब चीज़ें पहले वाली ही फॉलो करता रहता है, चाहे वो ट्रेडिशनल बिलीफ्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं या जो भी धर्म की व्याख्याएं हैं, वो पुराने ज़माने की जो चीज़ें हैं उनको वैसा का वैसा मानता रहता है। तो ऐसे व्यक्ति को ऑर्थोडॉक्स कहा जाता है, वो चाहे किसी भी धर्म का हो, यानी कि जो पुराने चीज़ें, पुरानी जो तरीके से धर्म को माना जाता है, ऐसे को ऑर्थोडॉक्स कहते हैं। और अगर वो कोई मुस्लिम है तो उसको आप Orthodox muslim कह सकते हैं, यानी कि कोई ऐसा मुस्लिम व्यक्ति जो मुस्लिम धर्म की जो पारंपरिक चीज़ें हैं, पुराने ज़माने से जो चली आ रही चीज़ें हैं, जो बिलीफ्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, उन्हीं को अपनाता है, तो ऐसे मुस्लिम को Orthodox muslim कहा जाता है। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।